Hellow friends, मैं डॉक्टर दिव्या अपने यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के इस vedio में मैं आपको बताऊंगी कि constipation या कब्ज की समस्या होने पर हमें क्या-क्या खाना है और किन-किन चीज़ों को हमें Avoid करना है। तो constipation आज की डेट में बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है, या हम ये बोल सकते हैं कि हर फोर में से एक पर्सन को आज की डेट में constipation की problem देखने को मिलती है। और ज़्यादातर लोगों को तो ये पता ही नहीं होता है कि उसे constipation की problem होने पर क्या-क्या खाना है और किन-किन चीज़ों को उन्हें Avoid करना है। तो आज का मेरा ये vedio आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, तो आप मेरे इस vedio को अंत तक ज़रूर देखें। और अगर आपको मेरा यह vedio pasand aata hai तो आप इसे like करें और चैनल को subscribe करना ना भूलें। तो सबसे पहले हम ये बात करेंगे कि constipation की problem होने पर हमें क्या-क्या खाना चाहिए। फर्स्ट है ग्रीन वेजिटेबल्स। जितनी भी ग्रीन वेजिटेबल्स हैं, हरे पत्तेदार सब्जियां हैं, भाजियां हैं, जैसे पालक की भाजी है, मेथी की भाजी है, ब्रोकली, बीन्स, लौकी, कद्दू, पपीता, ये सारे वेजिटेबल्स में बहुत ही ज़्यादा मात्रा में फाइबर होते हैं और ये हमारे बॉवेल मूवमेंट को इंक्रीज़ करती है। तो इन सब के यूज़ करने से भी constipation की problem में काफ़ी रिलीफ मिल सकता है। सेकंड, फ्रूट। कुछ फ्रूट्स हैं जैसे नाशपाती है, कीवी है, एप्पल, ऑरेंज, मौसम्बी, अमरूद, पपीता, इन सब फ्रूट्स में बहुत ज़्यादा मात्रा में फाइबर होता है और ये हमारी बॉडी को भी हाइड्रेट रखते हैं, तो इनके यूज़ से भी constipation की problem में रिलीफ मिलती है। थर्ड है प्रोबायोटिक्स, जैसे दही हो गया, इनके यूज़ से भी constipation की problem में रिलीफ मिलती है। फोर्थ है ड्राई फ्रूट्स। कुछ ड्राई फ्रूट्स हैं जैसे अंजीर है, किशमिश है, खजूर है, इनमें भी बहुत ही ज़्यादा मात्रा में फाइबर होता है, तो ये constipation की problem को रिलीफ करने में हेल्प करता है। उसके बाद है वाटर इनटेक। जो वाटर होता है हमारी बॉडी में, ये बॉवेल मूवमेंट को इंक्रीज़ करने में हेल्प करता है, जिससे डाइजेशन की प्रोसेस बहुत ही ईजिली हो जाती है। और ये जो वाटर है हमारी बॉडी को हाइड्रेट रखता है। तो पर पर्सन को पर डे, अ, टेन से ट्वेल्व ग्लास पानी पीना है, तो इससे constipation की problem में बहुत ही ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। फिर है दालें। कुछ कुछ दालें ऐसी है जैसे अरहर की दाल है, मूंग की दाल है, ये भी constipation की problem को रिलीफ करने में बहुत ही हेल्प करती है। और बहुत से लोगों की ये आदत होती है कि उनके खाने का कोई फ़िक्स टाइम शेड्यूल नहीं होता है या वो बहुत ही लेट नाइट खाना खाते हैं, तो इससे भी constipation की problem बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती है। तो कोशिश करें कि खाने का एक फ़िक्स टाइम शेड्यूल हो कि हमें फ़िक्स इस टाइम पे खाना खाना है, और जब भी खाना खाएं तो खाना ताज़ा खाएं और उसे गर्म खाना खाएं, और जब भी खाना खाएं तो उसे बहुत धीरे-धीरे चबा कर खाएं, तो constipation की problem से काफ़ी रिलीफ मिलेगा। फिर हम बात करते हैं कि constipation की problem में हमें क्या-क्या चीज़ें Avoid करना है। तो फर्स्ट है डेयरी प्रोडक्ट। जितने भी डेयरी प्रोडक्ट है जैसे मिल्क या मिल्क से बनी हुई कोई भी चीज़ें हैं, उसमें लैक्टोज़ बहुत ही ज़्यादा मात्रा में होता है और ये लैक्टोज़ जो है उसके हमें उसे हमारी बॉडी जो है वो बहुत ही ईजिली पचा नहीं पाती, तो जिससे constipation की problem होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो कोशिश करें कि जिनको constipation की प्रॉब्लम है वो ये डेयरी प्रोडक्ट Avoid करें। सेकंड है ऑयली फूड। जो ये ऑयली फूड होते हैं, जो तला हुआ खाना होता है, उसमें बहुत ही ज़्यादा मात्रा में सैचुरेटेड फैट होता है और ये जो सैचुरेटेड फैट है इसको हमारी बॉडी जो है वो ईजिली डाइजेस्ट नहीं कर पाती, जिससे constipation की प्रॉब्लम होती है। तो जिनको जो constipation है वो कोशिश करें कि ऑयली फूड Avoid करें। थर्ड है प्रोस्टेटेड फूड। जो प्रोस्टेटेड फूड है जैसे वाइट पास्ता हो गया या वाइट ब्रेड हो गया या वाइट राइस हो गया, इन सब के यूज़ करने से भी constipation की प्रॉब्लम बढ़ जाती है। फोर्थ है टी कॉफ़ी। जो कॉफ़ी है वो बॉडी को डिहाइड्रेट कर देती है, तो इन सब के यूज़ से भी constipation की प्रॉब्लम बढ़ जाती है। उसके बाद फिफ्थ में आता है जितने भी जंक फूड हैं या पैकेट फूड हैं या फिर पैकेट में आजकल जो जूस आते हैं या मैदा या मैदे से बनी हुई जो भी चीज़ें हैं, जैसे मैदे की बनी हुई बिस्किट्स है, समोसे हैं, कचौड़ी हैं, इन सब चीज़ों को भी खाने से बहुत ज़्यादा constipation की प्रॉब्लम हो सकती है। तो कोशिश करें कि ये सब चीज़ें आप Avoid करें और जितना हो सके ऐसी चीज़ें खाएं जो बहुत ही ईजिली डाइजेस्ट हो सके।